हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम बहुत सुंदर motivational story जानते हैं। दोस्तों, ये स्टोरी है महर्षि याज्ञवल्क्य और मिथिला नरेश राजा जनक की। दोस्तों, ये रामायण काल की बात है। एक बार क्या होता है दोस्तों कि महर्षि याज्ञवल्क्य और मिथिला नरेश जनक एक दिन बैठकर सत्संग कर रहे थे। जनक जी जो सीता माता के पिता थे, वो सत्संग तो बहुत करते थे। जनक जी ने अपनी जिज्ञासा व्यक्त करते हुए महर्षि याज्ञवल्क्य जी से कहा कि ऋषिवर, हम किसकी ज्योति से देखने का सामर्थ्य प्राप्त करते हैं? महर्षि याज्ञवल्क्य जी ने उत्तर दिया, सूर्य की ज्योति से। इस पर दोस्तों जनक जी ने पूछा, जब सूर्य अस्त हो जाता है तो हमें प्रकाश कहाँ से प्राप्त होता है? इस पे दोस्तों याज्ञवल्क्य जी ने उत्तर दिया, चंद्रमा से। उन्होंने फिर पूछा जनक जी ने कि जब अमावस्या की घनी रात होती है, उस दिन तो चंद्रमा की रोशनी भी नहीं होती है। यदि हम मान लो ऋषिवर वन में भटक जाएं तो कौन प्रकाश का काम कर देगा हमारे को? महर्षि ने कहा, तब शब्दों द्वारा हमारा रास्ता प्रकाशमान होता है। दूर खड़ा कोई दूसरा व्यक्ति कहता है कि भटको नहीं, मेरी आवाज को माध्यम बनाकर इधर आ जाओ, और लोग उसी आवाज पर आगे बढ़ते हैं। अब जनक जी ने अंतिम प्रश्न और किया, महर्षि, यदि सूर्य चंद्रमा तथा शब्दों का भी अभाव हो, कमी हो, तो आखिर हमारा मार्ग प्रशस्त करने के लिए प्रकाश का रूप कौन लेता है? हमें कौन मार्ग दिखाएगा? इस पर दोस्तों महर्षि याज्ञवल्क्य जी ने उत्तर दिया कि आत्मा की ज्योति ही सर्वोपरि है राजा जनक। जनक जी, हमारी आत्मा सदैव हमें सच्चा मार्ग दिखाने को तत्पर रहती है। आत्मा जैसी अनूठी ज्योति किसी और तत्वों में नहीं है। हमारी आत्मा कभी-कभी हम अगर हम गलत कार्य भी करते हैं तो हमारी आत्मा कहती है कि नहीं, ये कार्य गलत है, लेकिन हम दोस्तों अपने मन की नहीं सुनते, अपनी आत्मा की आवाज़ नहीं सुनते और हम वो कार्य कर देते और दोस्तों हम वो कार्य कर ही देते हैं। तो महर्षि की बातों से जनक जी की जिज्ञासा जिज्ञासा का समाधान हुआ और उनको सच्ची ज्योति का समाधान मिला।